पढ़ाई से दूर रहो, सही सुना आपने, पढ़ाई से दूर रहो आखिर पढ़ाई लिखाई करके क्या हो जाएगा? कौन से तुम डॉक्टर या कलटर बन जाओगे? उससे अच्छा चलो जरा घूम आते हैं एक अच्छी सी मोवी देख लेते हैं या फिर कहीं बैट कर पार्टी कर लेते हैं अगर तुम्हारा कोई दोस्त, तुम्हें ऐसा सला जेता है न? तो समझ जाओ, वो तुम्हारा दोस्त नहीं, दुस्मन है अरे दोस्त ओ होते हैं जो तुम्हें पढ़ने के लिए कुछ बनने के लिए मोटिवेट करते हैं और एक बात बताओ ऐसी चार दिन की दोस्ती यारी का क्या फायदा अगर पांचवे दिन तुम्हें रोना पड़े अफसोस करना पड़े पढ़ाई को में से अपना पहला प्यार समझो तुम्हारे माबाप की उमीद तुमसे है तुम्हारे दोस्तों से नहीं तुम्हारे माबाप तुमसे एक आस लगाए बैठे हैं एक तुम ही हो जो उनके सपने को हकीकत बदल सकते हो दोस्त जरूर बनाओ लेकिन उनके लिए कभी पढ़ाएगे कुर्बानी मत देना मेरे दोस्त